नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल के अंदर आपका स्वागत हैं दोस्तों साल भर की सबसे बड़ी पुरुनिमाओं के अंदर अगर किसी विसीश पुरुनिमा का इस्थान होता है या दिन होता है तो दोस्तों वह होती है कार्थिक पुरुनिमा दोस्तों हिंदू धरम के अंदर पुरुनिमा टिथी पर पवित्र नदी का सिनान करना या नदी के जल से सिनान करने का विसी समेहतव रहता है और दोस्तों अगर बात करें कार्थिक पुरुनिमा की तो दोस्तों कार्थिक पुरुनिमा के दिन किसी भी परकार का उपाय आधी करने से हमारे जीवन के वारे नियारे हो जाते हैं दोस्तों कोई व्यक्ति दिपावली के दोरान क्यूख जाता है किसी परकार का उपाए आधी करने से तो दोस्तों कार्थिक पुर्णिमा उसकी जीवन को माला माल बनाने का एक सुनरा अफसर होती है दोस्तों इस बार की बात करें तो आठ नवंबर 2022 मंगलवार के दिन इस बा खुशियां देखने को अपने आप ही मिल जाती है तो दोस्तों बात करते हैं कार्थिक पुर्णिमा के इस अनोखे उपाए की तो आगे बटने से पहले आपसे निविदन है वीडियो को पूरा और अंत्रतक देखे और साथी साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों पुर्णिमा अथार्थ की माता लक्ष्मी और भगवान विस्नु का दिन माना जाता है इसी के साथ ही दोस्तों दिपावलिक के बाद आसमार में चंद्रमा सबसे ज़्यादा उच्छ परकास के अंदर इस पुर्णिमा के दिन होता है कही पर इसे छोटी दिपाव दोस्तों आप क्या करें कि एक आटे का दिपक लें आटे का आप अपने घर के अंदर चोमोखा दिपक बनाए आपसे बनता है तो बहुत अच्छी बात है रेटा आप जो दिपावली को बड़ा दिपक काम में लेते हैं दोस्तों बस मत्र आपको वह दिपक लेना है और दो दीपक के अंदर दोस्तों आपको मिक्स करके तेल डालना है आपके घर के अंदर सनी दूस को समाप्त करने के लिए आपके भग्ये की उनती के लिए और साथी साथ नकारतमक्ता को नश्ट करने के लिए इसके अंदर दोस्तों सरसो का तील डालते हैं दूसरा दोस्तों तेल इ गर आपके घर के अंदर चमेली का तील नहीं हो तो बस मत्र आप इसके अंदर किसी भी पुस्प की एक पंखुडी भी डाल सकते हैं जिसे आपके जीवन के अंदर सत्रू का भै होता है या फिर ऐसी आकस में दुरगटनाओं का भै होता है तो वह इसका पुरुणिमा के जो भी घी होता है बैसे तो गाइका की बहुत उत्तमाना जाता है उसके अलभा भी गाइका की आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं आप साधरन सागी इस दीपक के अंदर डाल दे और इसके बाद इस दीपक को पुरुणिमा की रात्री के ऐसे ही रख दे और जब पुरुनिमा का समय हो जाता है अधात के द्रात्री के आठ बज़ जाते हैं तब आप क्या करें कि एक कमल का पुस्प लें या कमल का पत्ता लें या इन दोरों में से कोई एक चीज नहीं है तो दोस्तों गोलाब की या हजारे की पंखोडिया नीचे बिछाएं और उ उसके बाद ओम नमामी विष्णवे परविष्णवे मम कार्यम पूर्टिम कुरूम स्वाहा इस मंत्र का जाप आपको लगातार 11 बार करना चाहिए और जाप करते समय दोस्तों क्या करें आपके घर के अंदर लोंग या फिर काली मिरच जो भी चीज आपको मिल जाती है उन देवताओं को आकरसित करने की इसके अंदर एक गजब की सकती हो जाती है जिसके बाद दोस्तों आपके घर के अंदर एक ऐसे सकारत्म का माहोल का निर्मान होता है कि कोई भी आपका बाल वांका नहीं कर पाता जो आप चाहते हैं वह आपका कार्य होता है दोस्तों उसके अ माप्ट करते हैं आप देखेंगे कि किस परकार आपके जीवन भर आपकी सारी परिशानियों का अंत हो जाएगा और माता लक्षमी की करपा से आपका घर परिवार खुशियों से भड़ साता है तो उम्मीद है कि यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी इस परकार की अन्य जानकारी देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथी साथ वीडियो को लाइक करना और सेर करना न भूले ताकि ऐसी जानकारी आपको मिलती रहे धन्यवाद मित्रू जैसरा मित्रू